आज से 7 साल पहले 2016 में भारतिय वायू सेना यानि इंडियन एर फोर्स का एक विमान रहस्य मई तरीके से लापता हो गया था इस विमान में 39 लोग सवार थे और इसे ढूणने के लिए 54 दिनों तक सर्च ओपरेशन चलाया गया लेकिन इसका कोई पता नहीं लग पाया अब इस घटना के 7 साल बाद शुकरवार 12 जन्वरी को अचानक से इस विमान के मलबे मिले हैं चलिए आपको विस्तार से पताते हैं एर फोर्स का विमान कब कैसे और कहां गुम हो गया और अब अचानक से कैसे मिल गया भारतिय वायू सेना का लापता हुआ विमान AN-32 था दो इंजन वाला ये विमान 22 जुलाई 2016 को बंगाल की खाड़ी के उपर रहस्यमई तरीके से गायब हो गया था इस विमान ने उस दिन सुबह लगबग साड़े आठ बजे चैन्ने के तामबरम वायू सेना स्टेशन से उडान भरी थी और उसे दोपहर के आसपास अंडमान और निकोबार द्वीब सम्हू की राजधानी पोर्ट बलेर पहुँचना था लेकिन वायू सेना के अधिकारियों के साथ विमान का रडार संपर्क तूट गया विमान के उडान भरने के 42 मिनिट यानि सुबह लगबग 9 बचकर 12 मिनिट पर रडार से इसका संपर्क तूटा इस समय विमान चैन्ने से लगबग 280 किलोमेटर पूर्व दिशा में था इस विमान में कुल 29 लोग सवार थे जिनमें 6 चालक दल के सदस्य थे, 11 वायू सेना के कर्मी थे, 2 भारतिय सेना के जवान थे, भारतिय नौ सेना और भारतिय तटरक्षक बल के एक एक जवान और नौ सेना आयूद डीपो के साथ काम करने वाले 8 डिफेंस सिविलियन शामि विमान के लापता होने की सूचना जैसे ही अधिकारियों को मिली उसके बाद विमान की खोजबीन शुरू हो गई, यह सर्च ऑपरेशन भारत का सबसे बड़ा सर्च ऑपरेशन में से एक बन गया, इस ऑपरेशन में भारतिय सेना के जवानों ने विमान का पता लगाने के लिए सबमरीन, जहाजों और कई विमानों का इस्तेमाल किया, फिर एक अगस्त 2016 को यह पुष्टी कर दी गई कि विमान में कोई अंडर वाटर लोकेटर बीकन नहीं था, अंडर वाटर लोकेटर बीकन क्या होता है, यह एक डिवाइस है जिसकी मदद से रेस्क्यू और सर् ओपरेशन टीम को पता लगता है कि डूबा हुआ प्लेन कहा है, लेकिन इस मामले में सर्च ओपरेशन टीम को निराशाही हात लगी और बचाव अभियान को 15 सितंबर 2016 को बंद कर दिया गया, विमान में जो लोक सवार थे उन सभी को मृत मान लिया गया था, लेकिन फिर ल भारतिय वायू सेना के एन 32 विमान का मलबा मिल गया है, रक्षा मंत्राले के आधिकारिक बयान के नुसार चैन्ने तट से लगभग 310 किलोमीटर दूर समुद्र तल पर लापता विमान का पता लगाने के लिए नैशनल इंस्टिटूट ओफ ओशन ने एक ऑटोनॉमस सिंथेटिक अपर्चर सुनार और हाई रिजॉल्यूशन फोटोग्रफी सहित कई पेलोट का इस्तेमाल करके 3400 मीटर की गहराई पर मलबे की खोच की गई है, आधिकारिक बयान के अनुसार सर्च इमेजेस की जांच की गई और पाया गया कि वे इमेजेस एन 32 विमान के जै KFN 32 K2743 का ही है